Hello everyone, welcome to my YouTube channel perfection pharmacy. Perfection pharmacy पर आप सभी का welcome है। So friend, today we will discuss about Cymoral forte tablet. आज हम बात करते हैं साइमोरल फोर्टी टैबलेट के बारे में। तो सबसे पहले हम जानेंगे इस टैबलेट के वर्क के बारे में कि इसका क्या वर्क रहता है और ये किस तरह से हमारी बॉडी पर वर्क कर सकती है। और उसके नेक्स्ट हम जानेंगे इस टैबलेट के यूजेस के बारे में कि इस टैबलेट के क्या यूज़ होते हैं और किस किस कंडीशन में हम इस टैबलेट को यूज़ कर सकते हैं या किस किस बीमारी में, डिजीज़ में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। और आफ्टर यूजिंग इसके क्या साइड इफ़ेक्ट रहते हैं हमारी बॉडी पर, इसकी क्या हानियाँ रहती हो जा होने के चांसेस रहते हैं खाने इस टैबलेट को खाने के बाद में, वो भी हम जानेंगे। या हम कह सकते हैं सूजन और दर्द को कम करने वाली टैबलेट, यानी इन्फ्लामेशन और पेन को रिड्यूस करने वाली टैबलेट। तो कवर करेंगे इन सभी टॉपिक को अपनी इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपनी वीडियो को बिना किसी देरी के। सो, अब हम बात करते हैं work of Cymoral forte tablet. Cymoral forte tablet एक एंजाइम होती है। ये प्रोटीन के छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर वर्क करती है, यानी ये प्रोटीन के टुकड़ों टुकड़ों को छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़कर वर्क करती है, जिससे उन्हें ब्लड में ऑब्जॉर्प्शन के लिए अवेलेबल कराया जाता है। एक बार ऑब्जॉर्प्शन हो जाने पर ये इफ़ेक्टेड एरियाज़ को ब्लड की सप्लाई को बढ़ाता है और swelling सूजन को कम करने में हमारी हेल्प करता है। यानी जो इन्फ्लामेशन हो जाती है या swelling हो जाती है उसको ट्रीट करने में हमारी हेल्प करता है। सो, अब हम बात करते हैं Cymoral Forte tablet के यूजेस के बारे में कि इसका क्या यूज़ होता है और इस टैबलेट को हम कहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, किन किन पेशेंट को हम इस टैबलेट को दे सकते हैं। तो basically Cymoral forte tablet is use in the treatment of pain relief and treatment of swelling. ये आपका जो पेन होता है उस कंडीशन में भी आपको ये ट्रीटमेंट ट्रीटमेंट में ले सकते हैं, और या आपको कोई किसी प्रकार की सूजन हो जाती है जिसको इंग्लिश में swelling भी कहा जाता है, तो उस कंडीशन में भी इस टैबलेट को आप ये पेशेंट को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। या तो आप पेन रिलीफ में भी प्रिस्क्राइब कर सकते हैं और swelling में भी कर सकते हैं।
सो आफ्टर यूजिंग इस टैबलेट के क्या साइड इफ़ेक्ट रहते हैं वो हम जान लेते हैं इस वीडियो में। तो सबसे पहला जो साइड इफ़ेक्ट रहता है इसमें स्टमक पेन यानी पेट में दर्द भी हो सकता है, स्किन पर रैशेज यानी स्किन पर जो स्किन रैशेज बन सकते हैं, डायरिया होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ईचिंग होने लगती है और अब्डोमिनल पेन जिसको पेट दर्द भी कहा जाता है वो भी होने के चांसेस बढ़ जाते हैं, या फिर आप देख सकते हैं कि ब्लोटिंग भी हो सकती है। सो, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। See you, take care, bye, thank you for watching me.